असलाम वालेकुम गाइज क्या आले से उमीद है आप सब खेरियत से होंगे तो आज के एक रेंडम सी वीडियो है और डक्टर अब्दुलकजीर खान जैसे कि आप सब को पता होगे वो इस दुनिया से चले गए हैं और बहुत ही अफसोस से कहना पड़ रहा है कि इस वी इस ए प्राटीस तो वो तो चलो अलगी बात है उनकी बात ही नहीं करते हैं तो हमने उनको बहुत ज्यादा डिसपोइंड किया और हमने अपने कोमी सरमाया समझ ले एक इंतिहाई एक डाइमंड परस्नालिटी एक डाइमंड माइंड हमने आज खो दिया हमने उनकी कदर नहीं की उनने जो हमारे लिए किया अगर वह आप रियलाइस करें सब चीजों के एकसायड पर करके तो आपको पता चलेगा कि वह कितनी बड़ी कुर्बानी और कितनी बड़ी पावर है इसे कि वह उनने हमारे लिए चोड़के गए कितना बड़ा दिफाई सिस्टम चोड़के और द्या करेंगे कि आगे हमारे साथ ऐसे कुछ नहीं हो तो आए इस वीडियो में सब यह अज़िए करें कि आज के बाद जो भी हमारे कोमी ख़जाने कीमती खजाने जो बज़र गया हैं और जो जो लोग हैं जोने इन मुलक की खिदमत की हैं हम उनके रिस्पेक्ट करेंगे कर दिकाने के साथ उन्हें की रास्ता बताई है तो उस रासते को फॉलू करेंगे और काम्यावी की तरफ जाएंगे और कुछ बनके दिखाएंगे ना कि ये चीजों में दुनिया की भी चीज़े नहीं है जो एक ड्राउनिंग फेस हमारा चल रहा है कि हमारे यूद जो है वो बिलकुल एनेक्टिव है ना फिजिकली एक्टिव है ना मैंटली एक्टिव है सिर्फ सिर्फ सोशल मीडिया इन चीजों में गुसी वी है कि ये टिक टॉक्स होगे हैं क्या पहाशी है क्या सीन चल रहे हैं गेम्स देखें सारी जनरेशन्स गेमें में लगी हैं कोई कुछ नहीं कर पा रहा है तो इस सब चीजें जो है ना एक अलार्मिन सिच्वेशन है टर्स अब कितनी पैंशन मिलती रही आपको पहले तो मिलती थी 4460 रुपाई अभी 19,000 होगी अब पाकिस्तान में हर तरफ लोड शेडिंग के अंधेरे हैं क्या न्यूक्लियर तवानाई से ये मसला हो सकता है क्या तरीका है कोई शार्ट कट है शार्ट कट लगी तरीके बह किसी नहीं बताएंगे जो हमने बताया उसका जो सिला मिला ना अब उसके बाद कोई सलूशन कोई हल नहीं बताएंगे किसी को आप डाट साथ जिंदगी में किसी बात का पच्चतावा भी है इस कौम के लिए काम करने का तो अमीद करता हूं कि ये सब चीजे आपको समझ आ अपस